असलाम उलेकुम किलास बेकॉम के न्यू लेक्चर के साथ हम लोग हाजर हैं लास्ट लेक्चर में हम लोगोंने न्यू चेप्टर स्टार्ट किया था और उस न्यू चेप्टर में हम लोगोंने मीन से रिलेटेड चीजे पड़ी थी data था हम लोग के पास data को हम लोग solve करते थे और हम लोग mean मालूम करते थे आप लोग को याद होगा last lecture में मैंने आप लोग को बताया था कि तीन तरह के data है एक है हम लोग के पास ungroup data, एक हमाई पाग group data और एक हम लोग के पास frequency distribution का ungroup data अब होगा क्या हम लोग के पास कि हम लोग उने जो last lecture में discuss किया था वो ungroup data था और ungroup data में हम लोगों ने arithmetic mean का काम किया था किस तरीके से कहने के chapter की heading डाली थी फिर हम लोग उने types of averages लिखी थी mean, mode, median, harmonic mean, geometric mean उसके बाद फिर हम लोगों ने arithmetic mean के heading डाली थी, arithmetic mean की definition लिखी तो उसका formula लिखा था और उस formula के बाद हम लोगों ने काम करना start किया था ungroup data के लिए और फिर हम लोगों ने तमाम examples read करी थी और हम लोगों ने examples करते करते हम properties पर आ गयते हैं और तकरीबन तीन properties हम लोगों ने करीं थी जो combine mean तक थी और उससे related जो question से question number 2.1 से लेकर 2.20 तक सही है मेरे खाल से यह homework था 2.1 से लेकर 2.20 तक यह तमाम के तमाम question आप लोगों के homework question थे practice question जो आप लोगों करने थे सही है तो यह तमाम question में किसी में arithmetic mean मालूम करने का बोला हुआ था किसी में observation आप लोगों के पास एक property रह गई थी वो property कौन जी थी arithmetic mean की fourth property थी उस फोर्थ property के मताबिक हमारे पास उन्होंने बोला है कि कभी भी arithmetic mean वेरियबिल पर apply किया जाये तो variable के उपर बार आ जाता है हाँ अगर कोई constant हमारे पास mean के साथ साथ प्लस और ऊया माइन से या से एक साइट अप्लाएग विवा थिए सब्सक्राइब इसका को हैं आपारना सौ्फरी में लेकि जो काम एक साइट पे करने बीड़ कि अपर है को अर्फमेटीग मीन जब x पे apply हुआ तो क्या हो गया x बार हो गया प्लस प्लस arithmetic mean अप्ला हुआ 5 पर तो 5 ही रहा यानि कि अगर कोई constant variable से multiply हो रहा हो plus हो रहा हो minus हो रहा हो divide हो तो उस constant पे कोई असर नहीं डालेगा arithmetic mean arithmetic mean सिब apply होगा किस पे variable पे variable पे apply होगा तो arithmetic mean of x क्या हो जाएगा x बार जिस तरीके से arithmetic mean of y क्या हो जाएगा y बार जिस तरीके से हो गया था तो यह equation जब हम लोग अर्थमेटिक mean apply करेंगे तो यह ऐसी बन जाएगी 2x बार प्लस 5 के बराबर आजाएगी सही अभी पहले हम लोग variable को multiply करेंगे 2 से और फिर 5 को add करेंगे अब हम लोग क्या करेंगे अब हम लोग उसके mean को multiply करेंगे 2 से और 5 को add करेंगे यानि कि जो फर्क variable पर परता है वही फर्क उसके mean पर परता है अगर हम लोग mean मालन कर रहे हो variable के मदद से variable आएगा mean के मदद से mean आएगा यानि कि mean of x बार की रहे से mean of y बार आएगा यही पूरी चीज़ उन्हें प्रॉपपटी निमबर 4 में लिखिए इस एड़र सब्रेक्टिक तो इच वेल्यू अफ यही फर्क नहीं पड़ेगा इस एक्स माइनस भी विर बीज़ एड़र इस एक्स बार माइनस भी पेज नमबर 35 मीन की फोर्ट कॉपटी पे बुक्स आप लोगोने ओपन करी होंगी साथ साथ देख रहे होंगे आप लोग और इस एक्स प्लस भी प्लस में हों कॉंस में हों देन वाइबार इस एक्स बार प्लस भी similarly, if each value of the variable x is multiplied or divided by the same constant if y is equal to ax where a is any constant then y bar is equal to ax bar if y is equal to x upon c where c is any constant then y bar is equal to x bar upon c and if y is equal to ax plus minus b then y bar is equal to ax bar plus minus b simply जहां पे भी अब यह मैंने आपको example देदी यह constant तो उनोंने यही equation इस तरीके से लिखिये y is equal to ax plus b यह वो यह भी लिख सकते थे y is equal to ax minus b इदर plus 5 इदर minus 5 वह आता सही है, तो जो real example हो आप लोगे सामने उनोंने constant के लिए a और b को considerate कर लिया कुई भी number हो सकते है constant के 1 से लेकर 9 तक 0 से लेकर 9 तक सही है, तो 0 होगा तो वो तो 0 कर देगा तो तो तमाम बाते इसमें बता दी है कि अगर multiply हो रहोगा, divide हो रहोगा, add हो रहोगा, subtract हो रहोगा तो constant पे किसी किसम का कोई ऐसर नहीं पड़ेगा, variable के ओपर क्या आ जाएगा, बार आ जाएगा इस question को और अच्छी तरीके समझने के लिए उन्होंने एक example भी दे दिये, उस example में देख लिए weekly price दिये में आप लोग को, उन्होंने बताया क्या है कि weekly price है, एक से show करेंगे, of an item for a sample of six week, six week का sample दियावा, is given below, आप लगर पास six week का sample मौझूद है, mean price per week मालुम करनी है आप लोग को, six week का sample है, तो आप लोग को mean price per week मालुम करनी है, इसका मतलब क्या है, कि छे की छे week की observations को plus करेंगे, divide by six कर देंगे, mean price निकल के आजेगी per week, सही है, तो नहीं नहीं बोला, mean price per week मालुम करें, यानि कि x बार मालुम करें, लिखके भी दिखा दियो उनने, if y is equals to 2x plus 3, सही है, देख लीजेगा, आप लोग की बुक में plus 3 लिखा वाए, अगर plus लिखा वाए ना, तो इसको यहाँ पे minus कर लीजे, सही है, तो y is equals to 2x minus 3, then find y bar, क्योंकि कि क्या यूँस किया है, आगे minus यूज किया है, सही है, या तो इदर plus रहने थे, calculation प्लस कर लें, answer को correct करलें, मार क्योंकि का answer minus होकी है, तो इसलिए ही minus कर लें, तो if y is equals to 2x minus 3, then find y bar, सही है, y bar, अगर y बदाब रहाब हो 2x minus 3, तो आप लोग को y bar पता करना है, सब सिंपल सी बात है आपको ने कॉलम बनाया किसका सबस्क्राइल आप लोग स्विशन के बाद अगर आप लोगे पाई एक कोशन आएंगा अभी तो एक्जेंपल में मौझूद है अगर आप लोग अपाएए कोचिन आएका तो आप लोग s-bine-node दर करके formula शो करवाएंगे x bar का formula शो करवाएंगे x bar मालुम कर रहे हैं क्योंकि x bar is equal to submission x upon m फिर आप लोग तमाम x की मदद से क्या करेंगे एकस बार मालुम करेंगे, एक कॉलम बनाएंगे जिसमें एकस नि дело होंनेила एकस प्लॉस, वो प्लब्स लेटायों, ऑग उपास 현 làm रहे है 138 जिस yapıl assembler अध्यु छे कोर्म फॉर 25 बार, और उपसे सब हुए तो निकल के आगर जो मीन प्राइस पर वीक के लाएगी तो इसके साथ चाहें तो आप लोग रुपीज लगा से तो इस तरह को उन्होंने मेंशन किया वाई रुपीज लगा कि यह तो फर्स पार्ट आप लोगे सेकिंड पार्ट में क्या करना है इफ वाई इक्वेस्ट टू कहुंला हुआँ अप लिवक्षण लॉपीज में बूपार्ट में अप्र निकल खराइब ख्यांगे अप्रटल को पर प्रपटी ऑफ ऑफ मेंतिक लिए अप्लाइक लिए किया कई आप लाएक लिए सिकवेस्ट टू टू एक्स बार्र-3 यह चीज हो जाएगी ओगी और य सब्सक्राइब करें तो आपको 43 आपके पास अब पास दिखल निकल के आजाएगा इस इसल कें वेरिफाई पाद फॉलिंग डार थांसफोर्म वेल्यूज ऑफ वो बोल किया है यह रिजल को हम लोग वेरिफाई कर सकते हैं किस तरीके से कि हम लोग हर वाइकी मालू करें क्या मतलब अभी तो आपके पास x-bar की वैल्यू कितने आए थी x-bar की वैल्यू 23 आए थी और y-bar की वैल्यू का निकल के आए y-bar की वैल्यू आपके पास 43 निकल के आए अब वो क्या करें जिस तरह x था आप लोगों ने तमाम x लिखे वे थे x क्या थे 25 था 20 था 30 17 25 21 सही है सम किया था आप लोगों ने इसका सम कितना आ था 138 आ रहा था आप वो बोलें y जब बराबर है किसके 2x-3 के तो आप हर x की वैल्यू इदर दालते रहे और किसकी वैल्यू निकालते रहे याइनि के फॉर्चेंपल हम लोगों ने इदर x की वैल्यू दाली तो x की वैल्यू हम लोगा पास हो गई 2x 25-3 याइनिके 25 हो गई हमारे पास एक वैल्यू आ गई y की इसी तरह किसे दूसी वैलियू में हम लोगोंने 20 डाला और फिर माइनस 3 कर दिया इसका मतलब क्या 40 माइनस 3 इसका मतलब 37 सही ना इसी तरह किसे 2 मुंटिप्लाइबाइब 30 माइनस 3 यानिके 60 60 माइनस 3 यानिके 57 सही यह तो इस तरह य चाल कि या फिर जाएंगी तो समीशन वाइं आजाएगा और वाइपार हम लोग इसी निए मालुम करेंगे यानिके समीशन वाइड वाइट वाइन करके जब submission y divided by n करके हम लोग के वाई पार मालूम करेंगे तो वो ही value आएगी जो के इधर निकल के आ रही होगी 43 तो यह हम आपा इस तरीके से भी हो सकता है मगर क्योंकि हम लोग बिकॉम में हैं जब काम करेंगे इस तरीके से करेंगे ताकर के examiner को पता हो कि उस बच्से बच्चे के कॉन से बने में ऊस बच्चे को प्रपेटी का इल्म है तो प्रपरडी की मद्शे कीजेगा इस से काम जल्दी भी हो जाए का दूसरा ये चिए परेशन परेगा कि हाँ भाई आप लोगोंने पहरा के question solve कर रहे हैं, आप लोगोंने कोर्स को बकायदगी से परा है, सिर्फ निम्टाने वाला काम नहीं किया, सही है तो आप कहते हैं न स्टुडिन्स के काम करने के अंदाज से पखल जाता है कि स्टुडिन्स की इतनी worth रखता है, सब्सक्राइब और अपने उपर है। अपने कम को असान आपस एक्जाअगे व हुआ इसे तरीके से फूर जाएगे। एक्जेम्पल नम्बर टू में भी यही काम किया उन्होंने किस से रिप्रेजेंट कर दिया यू से रिप्रेजेंट कर दिया जरूरी नहीं है कोई कसम नहीं कहाई भी कि वहाई से रिप्रेजेंट करेंगे यू से रिप्रेजेंट करते हैं उन्होंने यू से रिप्रेजेंट कि हमाइब पास पूरा कंप्रीड हो गया किस डाइटинов मुट अर्थेमेटिक मीं के पास क्या पास क्या क्या वज्यंटेशा अtak अपेरिया और हार्मोनिक मीन तो ढौंतीजिश स्विम कि एक हमाइब पास एक ऐसा इसक कॉसिंट णिसक्र्स केले तक दिस में चरश था हैं तो आगे हम लोग आता है वेटेड मीन इसको मलग पढ़ेंगे मगर अभी क्योंकि हमाये पास इस प्रपिक के साथ सिक्वेंस में नहीं है यह बाद में पढ़ेंगे जब हम लोग तमाम किनों टाना का डियल कर चुके होंगे तो उस वक्त हम लोग पढ़ेंगे वेटेड मीन को सही है कुछ नहीं है वेटेड मीन में सिर्फ मुला है और थोड़ा समझनेया काम है तो आप लोग आप लोग जा रहे हैं अपनेटिक मीन हम लोग देटिक हम लोग अन्गुर्जप देटा के लिये अप अन्गुर्प देट केलेंगे पूरा काम कर लेंगे यहाने कि जूमेटिक मीन भी हार्मोनिक मीन भी मीन मोड भी इंडियर यह तमाम चीज आप मालूम कर लेंगे अंग्रूप डेटा के लिए तो पतल जाएगा किस सीकने के लिए बताएं कि हाँ भाई मोड क्या होता है तो हम लोग बात कर सकते हैं मोड हम लोग के पास मोस्ट रीपीटिड वैली होती है सही है data की कि data meant ऐसी value जो सबसे जादा number of times repeat हो वो हमले के पास क्या के लाएगी mode के लाएगी सही है मैं आपनों को example दूँ एक observation निकी बार के पास number of observation है 3, 4 2, 4, 3 1, 2 7, 9 3, 7 2 यह observations देखिए हैं मैं लोगोने आप देखें कितनी observation होगा है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ observations हो गही इन नौ observations में वह आप लोगो बोलते हैं कि क्या मालूम करो mode मालूम करो सही mode क्या होता है मैंने आप लोगो बताया है most repeated value को बोलते हैं most repeated value को बोलते हैं तो हम लोगों ने बोला data में ऐसी value को सबसे जादा number of times repeat हो तो वो चीज मोड के लाएगी हम लोगो लेखा भाई repeat हो रहा है two, एक बारा है, दो बारा है, तीन बारा है seven, दो बारा है और four repeat नहीं हो रहा, three repeat नहीं हो रहा, one repeat नहीं हो रहा तो इसका मतलब क्या है, सबसे जादा number of times क्या repeat हो रहा है two repeat हो रहा है, तो हम लोगों बोला mode की value क्या हो गए, two हो गए, और mode को हम लोग किस तरीके दो करते हैं हम लोग values किस तरीके से निकालते हैं, सही, और कौन से चीज क्या होती है, सही, अभी तक हम लोगों ने arithmetic mean का काम किया है, और ungroup data से किया है, अच्छा जी, तो mode और पर चलिगा, कि mode किस तरीके से निकलता है, कि mode separated value जो होगी data की, वो हमारे पास mode होगी, अब कभी कबार क्या होता है, कभी कबार ऐसा होता है, कि हमारे पास कुई value repeat नहीं हो रही होती, जब कुई value repeat नहीं हो रही होती, तो हम लोग लिखते हैं, कि हमारे पास no mode, यानि कि mode exist ही नहीं करता, zero नहीं लिख देंगे mode की यह रिपीट हो रहा है, तो हम लोग ने बोला कि जब भी हमारे पास नो मोड यानि कि मोड एकजिस नहीं करता, कभी-कभी ऐसा होता है कि हमारे पास कुस्टें में जिस तरीके उपवाला कुशन है, किती मर्तबा रहा था हुगा था, थी टाइम्स आ रहा हुगा, स्पू सकता दो मोड हो जाएंगे जयानिकर 2B हो जाएगा और 7B हो जाएगा दो मोड ऐसी distribution जिसमें अमने के पास एक से जादा दो मोड हो वो bimodal distribution क्या लाती है सही ऐसी distribution distribution आप उसे पढ़ाओ का frequency distribution की होती थी तो इस्टेक्स में बहुत साई distribution पढ़ेंगे बाइनोमियल distribution पढ़ेंगे हाइपर जोमेटिक distribution है सही इस तरह की distribution होती है उनका डेटा उनके लिहाज से होता है उनकी क्या क्रेश्टिक को रिप्रेजेंट करता है तो अभी क्या बात हो थी अभी यह हो रही थी कि आप लोग के पास अगर किसी न्याक किसी डेटा मैं आप पास एक मोद होगा तो वह किस distribution से बिलांग करता हों कर दो करता होंताओ यूुनि मॉडल distribution क्यलाएगी अगर दों होंग तो वह बि स्थिंद से जए यादा मोड तो मिल्कित distribution कैलाएगी a unimodal by model और multi-modal distribution के लाएगी मोड आप लोगो निकालना आगे किस तरीके से निकालते हैं मोड़ बोलते हैं कोई रीपीट नहीं हो रहे होगी कि हम लोग इसके पर कहा लिखेंगे नो मोड लिखेंगे थी अभी किस तरीके से करना है अप लोगों अच्छा जी मीडियन की बात करते हैं अब जब मीडियन की बात करते हैं तो मीडियन हम लोग पास होती है most middle value of the data more क्याता most repeated value of the data देटा इसमें कॉन सी है मीडियन के लिए याद अखिए का हमेशे जब भी मीडियन मालूम करते हैं तो अपने डेटा को अरेंज करना बहुत ज़रूरी है जब से चोटी डेटी वन नो गया और इसे बात फिर जेट और ती तीन मत्रवादा तो सही थी किती बार आ रहां एक बार आ रहां ज़से जो जो कि अफेशन हो गई उन उडिकर कर देता हूं जब से फांच जब गेशन होगे पांच विचे माई नहीं हो गया 7 लिखा वैं कितनी बार आ रहा था 7 तीन बार आ रहा था सही इसी तरीके से कोई observation 8 है नहीं है 9 है 9 लिख दिया हम लोगोंने एक दो तीन 4 5 6 7 8 9 10 एक दो तीन 4 5 6 7 8 9 10 10 की 10 observation थी और 10 की 10 observation हम लोगोंने लिखनी तो यह रखेंगा जब भी अपनी observation अरेंज कर रहे हो तो अरेंज करने से पहले कितनी observation थी और अरेंज करने के बात कितनी observation है यह ज़रूर कर लिए करें ताकर पता हो आप लोगोंने के सारी के सारी आप लोगोंने काउन कर लिए उसको कंसेरे करके लिग दिया है अब अब क्य तो अपने अप्सर्वेशन काउंट करेंगे अपने अप्सर्वेशन काउंट करेंगे एक दो तीन चार पांच उया अगना के पास नंबर अब्सर्वेशन अगर आपके पास नंबर अफ पुर्वेशन नंपर अप्सक्राइशन 10 observation थी 10 किसमें आता है आप लोग के पास even में आता है तो आप लोग बोला है सही हम लोग के पास 10 जो है वो हम लोग के पास even में आएगा और जब भी हमारे पार number of observation even होंगी तो हम लोग median का यह वाला formula लगाएंगे 1 upon 2 n upon 2 plus n plus 2 divided by 2 और यह लिखा वाई TH value यानि कि कोई ना कोई value आएगी 5th value, 7th value, 9th value कुछी value आ सकती है अगर हम लोग के पास number जारी बात है एक चीज़ तो यह हो गई ना भाई number of observation हमारे पास even हो अगर हम लोग के पास number of observation odd होंगी यानि कि हमारे पास 9 observation हो 11 observation हो, 17 observation हो यह 17 क्या है odd number है पता होगा आप लोग को ऐसे number जो 2 से exactly divisible नहीं होते वो odd number के लाते हैं और ऐसे numbers जो 2 से exactly divisible होते हैं आपस even number के लाते हैं यह तो के टे बल में जो आते हैं रही हो तो number of observation अगर even होंगी तो यह वाला formula है number of observation और होंगी तो यह वाला formula है हम लोगं के पास n प्लस 1 डिवाइड़ेड़ बाइ 2 सही छोटाजा formula है median की representation परजण लेकर मोड की representation परज़़़गे mean की representation परज़़़़गे यानि कि एक ता simple x-bar दूसरा क्या था आप लोगं के पास x-cap mode और तीसरा क्या आप लोगे पास X कर्ष जए तो आप लोगे पास इस तरीके से लेग सकते हैं है अपकी तो बार बार विदियन लिखिए है और बार में पुरहतिमाटिक मीन लिखना है उसे अच्छा है है उससे कि सिंबट्कों के इस्तेमाल किया जाया है अब हम आए पर दो फॉर्मॉला आ गए अब हम लोगों ने हैं अब हम लोगों ने तर काउंट किया हम लोगों नहीं करेंगे तो डैटा को प्रोशन आप लोग सौल्फ करें उसका सौल्फ करने का फाइदा कुछ नहीं होगा डेटा को अरेंज करने के वाद हम लोगों ने यह फॉर्मुले की मदद से सॉल्फ करते है नमबर ऑफ ऑब्जवेशन किती थी दस ऑब्जवेशन थी 1 अपॉन 2 भार ही है इदर 10 आ गया एंड डिवाइट बाइ 2 यानि के 10 प्लस 10 डिवाइट बाइ 2 इदर क्या होगा 10 प्लस एक सिक्स क्राइब है इसके साथ भी आ गई यहनिके फिफ्ट वेल्यू और इदर आ गया शिए उमीद है कि आप लोगों को समन में आ गया वागा और जाव इनके वेल्यू आपन कि थी वेल्यू बेल्यू अब फिफ्ट वेल्यू आप पाद डेटा में कॉन सी है तो हम 4th 5th value यह 5th value हो गई और यह वारी value हम लोग के पास 6th value हो गई data में से तो हम लोग ने 5th value पिक कर लिए जो के 3 थी 4 दोनों को plus किया 7 divided by 2 और 7 divided by 2 का मतलब क्या है कि 3.5 हम लोग के पास क्या निकल क्या आगिया median निकल के आगिया तो median is equals to 3.5 सब्सक्राइब क्या पास middle value of the data थी तो हम लोग के पास even observation थी तो इसके मिड में लाए करता होगा हम लोग के पास median middle value of the data आप लोग के पास इसके मिड में लाए करती होगी सब्सक्राइब तर दूसरा तरीका यह है यह कि other observation क्या होती observation यही लिखी वी होती इधर मैं आप लोगों को लिखके दिखायाता हूं इधर कर लेतें काम observation लिखिए 1,2,2,2,3,4,7,7,2 मर्तबा लिया 7 तो अब देखिए observation कितनी हो गए 1,2,3,4,5,6,7,8,9 अब observation कितनी हो गए 9 हो गई यानि कि number of observation odd हो गई तो number of observation odd हो गई कि हम लोग उसका median किस तरीके से निकालेंगे आप लोगो पता है second वाला formula लगाएंगे और 9 plus 1 and क्या होती है number of observation होती है तो 9 plus 1 divided by 2 इसका मतलब है 10 divided by 2 10 divided by 2 का मतलब है 5 और 7 में क्या लिख्या हो आता TH value यानि कि 5th value आ गई तो arranged data में से 5th value पिक कर लेंगे 1st, 2nd, 3rd, 4th, 5th value और 5th value आप लोगे पास क्या निकल के आई 5th value आप लोगे पास 3 निकल के आई जो क्या आप लोगे पास क्या हो गया median हो गया आपकी बुक में जो चाहिए जमाल की बुक हम लोग इस्तेमाल कर रहे हैं अब रफ्रेंस बुक के तौर पे उसमें आप लगप पास number of observation जब odd होगी यही formula यूज किया गया है चेक कैसा भी data हो सही है तो हम लोग ने event के लिए अलग formula पढ़ लिए और odd के लिए अलग formula पढ़ लिए है पता होना चाहिए आप लोग को सही अराम से value निकल क्या रही है तो काम किस तरी के लिए करना है बता है यहां तक का यह काम था यहां अब अगर हम बात करें किसकी के भाई मैं आपको पर बता चलूँ रिजिस्टर में काम किस तरीके सो का है मैं बताओंगा भी मगर अभी सिफ हम लोग यह देख रहे हैं किस तरीके से क्या चीज मालम होती है मेडिएंग देख लिया मेड्यम मोड देख लिया अगर बात करें किस की करें मोड मोड यह सबसभर आइछ करने के बाद किया है जो भी सबस्राइब अख वुझ तो 10 उसथीं न तो 10 का हाइव किया तो 5 हो गई तो 5 नहीं कोई सी भी 4 ऑबजेबिशन एक तरफ करनी शुरू आली और 4 ऑबजेबिशन आखर ली एक तरफ करनी देखराँ आप लोग 4 एदर हो गई 4 एदर हो गई बीजक के observation बची कौन सी 2 observation बची के दून को मिड्यों करने कि रिवाइट इस तो रोगो ने तो अपको पास क्या कि आजिए कि मीडिय की गी मीडिय थी सब्सक्राइब थी तो आप लोगों ने फॉर्मुले के मतल से माँवियों दा रहा हूं मैं शुरूर की चार ऑप्जरेशन आपर की चार ऑप्जरेशन अगरें छार जारी फॉर्टीन और टा थे लिए लिए दौनों को लगा करेंगे फॉर्टीन का आप सेवन होता है तो इसी तरीके से अगर आप up observation आप लोगे पास ओड ओब्शवेशन होगी और ओवर अब्शवेशन होगी इसके मतलब क्या है नाइन हो गई 16 17 15 हो गई तो इसमें क्या केरेंगे जिस तरीके से लिख आप अपने जे लिए पिखने नौंग पर प्रॉपर्टी आप लोगों को जब लोगों सारे मीन के कुश्चिन्स कर लेंगे ना टुएंटी के टुएंटी तो उससे पहले ही जैरी बात है प्रॉपर्टी से रेलेटेड बी गुष्चिन्स मेरेप ख्याल के पॉपर टी से रिलेटेड ख्याला के अभी देख के बता जाते हमलों ढूंय। प्रॉपकरी से रिलेटेड कुछीन है हमाइन के प्रॉपकरी से रिलेटेड तो देंगे दोनों तरीके से काम हो सकता है क्या क्या कुली बीस कोश्चिन लिए हो और बीस कोश्चिन के बाद जो है न, बुक में सही आप लग कर पास property of Arthematic mean के आप लोग says Arthematic means भ्लोग है अधिना कि दालगे सारे की पेज नंबर कि विकॉपरी ओक्यूंक challenge भी करने बता गयाता हुँ पेझमे पहल तरेलों स्क्राइच के दौपरेट्पर्टी अधिन के की हाइस्सरे लग आट का लिग में fight तो यह सिभ यह copy कर लिया, इसी तरीके से थर्ड आप लोग के पास AM of N1 values for a set of data, तो यह आप लोग पूरा bold में जो हुआ है, dark हुआ हुआ है, इसको आप लोग उने copy कर लिया, और फॉर्थ में भी यही copy कर लिया, तो हाँ, अच्छा जब फर्स्ट और सेकिंड में तो आप ल आप लोग फॉर्मूला भी copy कीजिएगा, और फॉर्थ में भी आप लोग को यहां तर पॉपी करना होगा, y bar is equal to a x bar plus minus b, यानिके पूरा copy करना है, तो यह आप लोग के पास properties is arithmetic, यह आपको पता हों चाहिए, यह काम रिजिस्टर में होगा, अब आपकी मर्जी है, वो जो आप लोग के पास, किसका बचाया काम आप लोग के पास बचाया है, mode का और median का, काम हम लोग किस तरीक कैसे करते हैं, मैं आप बताओं, page number, page number 48 पे, आप लोग के पास mode की heading दरीवी है, सही तो जब पूरे 20 question हो जाएंगे, arithmetic mean की properties पूरी जाएंगे, arithmetic mean की topic निमर्ड गया, त आप लोग के पास, क्या लिखेंगे, mode की heading दालेंगे, definition की side heading दालेंगे, और लिखेंगे, mode is that value which repeat maximum number of times in a set of data, सही, यह आप लोग के पास definition है, page के बीच में, इंवर्ड पॉमास में, pointer या black pen से, आप लोग लिख लीजेगा, सही, बस यह definition लिख लीजेगा, बागे paragraph आप लो और mode के लिए, यह mode की value हो गई, अब कोई mode का formula नहीं है, तो mode is equals to most repeated value, लिख सकते हैं हम लोग, सही है, ताके हम लोग के याद रहे, बागे इसकी first example, second example, third example, fourth example, आप लोग की लिए तोफा है, आप लोग देख लीजेगा, अच्छी तरीके से, सही है, जो हम लोग उने बात क आप लोग को काम करना है, मीडियन का, तो मीडियन मैं आप लोग को बताओं के मीडियन तहां पर दिया वाए, मोट को टॉपिक चलता है, और मीडियन यहां आगिया आपके बास, मीडियन पर फ्रिक्वेंशी दिस्टिशिएंशन, पेज निमबर 53 पे मीडियन के बारे मता है, वाए, इस इसी तरीके से लिख लिजेगा, इवन नमबर ऑब्सेवेशन, और नमबर ऑब्सेवेशन, दोनों फॉमुले शो करवाना मकसद है, दोनों फॉमुले आप लोग शो करवादेंगे, दोनों फॉमुलों के बारे इंपता चल जाएगा, और इसकी ग्जेम्पल, एक्जेम्पल नमा, अब क्या करना है, आप जो मीडियन और मोट से रिलेटेड काम है, अंधर डेटा का, वो हम लोगों कर लेना है, एक्सराइस पर आजाएगे, एक्सराइस पर बीस क्वेशन हम लोगों लोगों नहीं किये थे, बाकी तमाम कोश्चन में आप लोगों को मार कर वायता हूँ, जो किसके हैं, मोट के हैं और मीडियन के हैं, सही है, बीच-बीच में से कोश्चन होंगे, और थोड़े प्रॉपर्टी के भी कोश्चन होंगे, जो इसी में आ जाएंगे, अब 2.35, 2.35 एक कोश्चन है, जो कि आप लोग अपास फिर्स पॉपर्टी का है, अर्थमेटिक मीन की, यह आप लोग कर सकते हैं, सही है, 2.35, और नोट डाउन कर रहे होंगे, आप लोग बुक में मार करना चाहें, बुक में भी कर सकते हैं, 2.57, 2.58, यह मोड मालूम करने का है, अंग्रूप डेटा का मोड, 2.64, 2.65, 2.66, 2.67, 6-6 तक मीडियन मालूम करना है, 6-7 में तीनों चीदे मालूम करना है, मीन, भी मोड, भी मीडियन, भी अंग्रूप डेटा दिया आवा है, 2.68 में भी, Find Their Million and Mode, डुनेशन, यह मालन करने है, 2.68 तक आप लोग कर पास काम हो सकता है, हाँ, उसके बाद पिर आप लोग डेटा के कोशन्स बगरा यह तमाम चीज़ा आ गहीं, बागी तो आप लोग वक्त वर्क फज़र करती रहेंगे, खेर, तो यह आप लोग को हम वर्क है, जो मीडियर और मोर से रिरेड़ है, इंशाला नेक्स लेक्चर में हार्मोनिक मीन और जुमेटिक मीन के लेक्चर के साथ हाजर होंगे, उस वक्त तक के लिए इजाज़त दीजिए, अपना बहुत सारा ख्याल लग कियेगा, आला आफेजिए.